हमारे यूट्यूब चैनल ग्यान सागर में आपका स्वागत है इस संसार में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं होगा जो धन की इक्षा न रखता हो हर कोई अच्चाह रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वह उससे अपनी सभी इक्षाएं पुर्ण कर सके जदी बहु सारा नहीं तो कम से कम इतना धन हो कि वह अपना ठीक से गुजारा कर सके धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राच चुनते हैं धन पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं प्रन्तु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर 38 सिग्र धन कमाने की कमना करते हैं दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो पैसा तो कमाते हैं लेकिन उनके पास पैसा टिकता नहीं है सुबह उनका पर्स पैसों से भरा रहता है लेकिन साम होते होते कुछ चंद सीकों के अलावा उनके पास कुछ सेस नहीं रहता इस समस्या से निपटने के लिए सास्त्रों में कुछ अचूक उपाय बताये गए हैं जिने अपनाने से आपके पास सदैव धन टिका रहेगा आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा सास्त्रों में परसीद बास्तू सास्त्र में यह बताया गया है कि इन पांच बस्तूओं को आप अपने पर्स में रखेंगे तो आपके पास धन की कमी नहीं होगी, आपका पर्स कभी खाली नहीं रहेगा आईए जानते हैं पर्स में वो कौन सी पांच बस्तु रखने से आपका पर्स खाली नहीं रहेगा आपकी फीजुल खर्ची कम हो जाएगी पहला धन की देवी मा लच्चमी की तस्वीर मा लक्षमी धन से समंदित हर परकार की मुश्किलों का समधान कर देती है माता लक्षमी की तस्बीर जदी आप अपने पर्स में रखेंगे तो आपको कभी भी पैसे की कमी नहीं होगी आपका पर्स खाली नहीं होगा मातालच्मी की वहीं तस्बीर अपने पर्स में रखें जिसमें वे बैठी हुई मुद्रा में हो दुसरा पीपल या तुलसी का पता हमारे हिंदु धर में पीपल और तुलसी दोनों को ही पुजनिये मान कर उनकी पूजा की जाती है सास्त्रों में इनका अत्यधिक महत है ताथा दोनों के धन से जुड़ा अनेक सास्त्रिय उपाई भी है बास्तु सास्त्र में बताया गया है कि पर्स में हमेशा पीपल अथवा तुलसी का पता रखना चाहिए ऐसा करने से आर्थिक लाब होता है इन पत्तों को सुभ महुर्त में इसे पर्स में नोटों के साथ रखना चाहिए ऐसा करने से आपका पर्स सदय धन से भरा रहेगा जरूरत के समय आपको कभी भी आर्थिक परसानी का सामना नहीं करना पड़ेगा तिसरा लाल रंग का कागज यह एक परकार का टोटका है जिससे मनोकमनाएं पुन होती है यह एक अचुक टोटका माना जाता है इस टोटके के लिए आपको सिर्व एक लाल कागज चाहिए इस कागज में आप अपने इक्षा कुमकुम या हल्दी से लिख कर उसे रिस्मी धागे से बांध लें इसके बाद इसे अपने पर्स में रख लें ऐसा करने से आपकी मनोकमना अवस्य पूरी होगी यह उपाय सुबह अशनान कर अपने इश्ट देव की पूजा करने के बाद करनी चाहिए चौथा चावल सास्त्रों में अनाज और धन दोनों को समान मना गया है इसलिए चावल का भी पर्स में रखने का महत्त है आप जो चावल पूजा में अक्षत के लिए उप्योग करने के लिए रखते हैं उसी अक्षत वाली चावल में से एक चुटकी अपनी पर्स में रख लें इस उपाय से आपका अंचाहे खर्च कम हो जाएगी फीजुल खर्ची पर लगाम लग जाएगा पाचवा छोटा सीशा या छोटा चाकू सास्त्रों के अनुसार जदि आप पर्स में एक छोटा सीशा का टुकड़ा या छोटी चाकू रखते हैं तो यह आपके धन बिर्धी में सहायता करते हैं आप पर्स में कौड़ी या गोमती चक्र भी रख सकते हैं इस उपाय से आपका पर्स नोटों से भारा रहेगा फिजुल खर्ची पर अंकुष लगेगा ताथा कहीं न कहीं से धन आगमन का रास्ता अपने आप बनने लगेगा दोस्तों आप हमारे वीडियो के माध्यम से अपना ग्यान बढ़ाएं तथा अपना जीवन सरल और सुगम बनाएं मेरे वीडियो को लाइक और सेयर करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें